डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है रेवेनशा विश्वविद्यालय। हालिया खबरों के अनुसार केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने रेवेनशा विश्वविद्यालय का नाम बदलने का सुझाव दिया है। बता दें कि यह विश्वविद्यालय एक सौ छप्पन वर्ष पुराना है। केंद्रीय मंत्री के अनुसार इस विश्वविद्यालय का नाम जिस ब्रिटिश प्रशासक के नाम पर रखा गया है, वह ओडिशा में 1866 के भयावह अकाल के दौरान प्रभारी था, जिसमें लगभग 10 लाख से अधिक लोग मारे गए थे। गौरतलब है कि इस प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय का नाम ब्रिटिश प्रशासक थॉमस एडवर्ड रेवेनशा के नाम पर रखा गया था। तो आइए जानते हैं थॉमस एडवर्ड रेवेनशा के बारे में। इनका जन्म 1 जुलाई 1827 में इंग्लैंड में हुआ था। यह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के दौरान एक प्रशासक की भूमिका में थे। इन्होंने कटक में राजस्व और सर्किट आयुक्त के रूप में भारतीय सिविल सेवा के लिए काम किया था। साथ ही पेशे से ये एक शिक्षक थे। आइए अब देखते हैं रेवेनशा विश्वविद्यालय या Ravenshaw College के बारे में। इसकी स्थापना 1868 में कटक जिला स्कूल के रूप में की गई थी। शुरुआत में इसे रेवेनशा कॉलेजिएट स्कूल के रूप में भी जाना जाता था। इसे 1876 में एक डिग्री कॉलेज में पदोन्नत किया गया। इसका संबंध शुरुआत में कलकत्ता विश्वविद्यालय से था। इस विश्वविद्यालय में शुरुआत में अंग्रेजी, स्थानीय भाषा रचना, संस्कृत, फारसी, तर्कशास्त्र, गणित, दर्शन, भौतिकी, रसायन विज्ञान और वनस्पति विज्ञान में पाठ्यक्रम प्रदान किया जाता था। 1904 में Ravenshaw College और रेवेनशा कॉलेजिएट स्कूल को अलग कर दिया गया था। बता दें कि यह 2006 में एक पूर्ण रूपेण विश्वविद्यालय बन गया। इस विश्वविद्यालय के अंदर 9 स्कूल और 33 विभाग हैं। यह राज्य का एकमात्र सार्वजनिक विश्वविद्यालय है जिसे नैक ए प्लस प्लस ग्रेड मिला है। तो आइए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। रेवेनशा विश्वविद्यालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, इसकी स्थापना 1868 में कटक जिला स्कूल के रूप में की गई थी। दूसरा कथन है, 1904 में Ravenshaw College और रेवेनशा कॉलेजिएट स्कूल को अलग कर दिया गया था। तीसरा कथन है, इसकी स्थापना में महत्वपूर्ण भूमिका रोज मेली थ्यूलियर ने निभाई थी। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी सभी तीन या विकल्प डी इनमें से कोई नहीं।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।